आज यानिकी शुक्रवार को सुप्रिम कोट ने अलिगर मुस्लिम युनिवर्सिटी के अलप संख्यक दरजे पर एतिहासिक फैसला सुनाया है कोट ने अपने पुराने 1967 के फैसले को पलटते हुए इस मुद्दे को एक नई तीन सदस्य पीट को सौप दिया है इस फैसले से AMU के अलप संख्यक दरजे पर पुना विचार किया जाएगा आपको बता दे कि मुस्लिम चात्रों के लिए 50% आरक्षन की संभाव ना खुल सकती है अलिगर मुस्लिम युनिवरसिटी पर कोट ने बड़ा फैसला सुनाया फैसला सुनाने के दोरान कोट ने कहा कि अलप संख्यकों के जरिये युनिवरसिटी के अस्थापना काफी नहीं है सुप्रीम कोट ने अपने फैसले में याची करताओ की बात को खारिज कर दिया कोट ने कहा कि एम्यू को अलपसंख्यक संस्थान नहीं माना जा सकता क्योंकि इसकी अस्थापना मुस्लिम समुदाय ने नहीं बलकि बिरिटिश शरकार के एक कानून से हुई थी अदालत के मताबिक अनुछे 30 का संड़क्षण केवल उन संस्थाओं को मिलता है जो अलपसंख्यक समुदाय द्वारा सीधे तोर पर बनाए गए हो ना किस सरकार के कानून से हाला कि फिलाल EMU का स्टेटस बरकरार रहेगा अब चली आपको बताते हैं कि आखिरकार यह पूरा मामला क्या है और इसके पीछे का इतिहास क्या है दरसल EMU के स्थापना 1920 में बिर्टिश सरकार के एक कानून के तहद की गई थी इसे मुस्लिम समुदाय के लिए एक एहम सेक्षणिक संसान माना गया लोगों का मानना था कि यह मुस्लिम समुदाय के लिए और उनके द्वारा बनाई गई थी लेकिन 1965 में संसद ने EMU के परशासन में कुछ बतलाव कि है जिसे यह चिंता बढ़ गई कि युनिवर्सिटी के अल्पसंख्यक पहचान खत्रे में है सुप्रीम कोट के सामने मुख्य सवालिया था कि क्या EMU को अल्पसंख्यक संसान माना जा सकता है डॉक्टर अजीज बाशा और दूसरी आचिकरताओ का कहना था कि EMU का उदेश मुस्लिम समुदाय की सैक्षिक और सांस्कितिक उन्नती है इसलिए इसे अल्पसंख्यक दरजा मिलना चाहिए उन्होंने कहा कि सरकार के हस्तचेप से उनके संबैधानिक अधिकारों का हनन हो रहा है बता दे कि 1967 में भारत के सुप्रीम कोट ने अजीज बाशा मामले में एक महतपुन फैसला सुनाया जो अल्पसंख्यक अधिकारों और संबीधान से जुड़ा था इस मामले में सवाल यह था कि क्या अल्पसंख्यक संस्थान का दरजाद दिया जा सकता है संबीधान के अलुचे 30 के मताबिक अल्पसंख्यकों को अपने शैक्छनिक संस्थान बनाने और चलाने का अधिकार है ये तो थी इतिहास की बात अब रुख करते हैं उस पहलू की ओड़ जो सबसे ज़्याद है महत्यपोंड है कि आखिरकार एम्यू काल्पसंख्यक दरजा क्यों महत्यपोंड है और इससे सिक्षा में क्या बदलावा सकता है आईए विस्तार से जानते है अलिगण मुसलिम विश्वविदाले को हाल ही में मिला अलपसंख्यक दरजा देश में सिक्षा के छेतर में एक बड़ा बदलावा सकता है इस दरजे के तहट विश्वविदाले को अल्प संख्यक समुदायों के छातरों के लिए विशेश सेक्षिक उसर और प्रवेश में आरक्षन देने की अनुमती मिलेगी साथ यह दरजा AMU को अपनी सांस्कितिक पहचान और परंपराव के अनुरूप सिक्षा प्रदान करने की सोतंतरता भी देता है आपको बता दे कि AMU का अल्प संख्यक समुदायों के छातरों के लिए उच्चे स्रक्षा में अधीक और सर प्रदान करने में मदद करेगा बात करें विशेस आरक्षन की त्वल्प संख्यक समगायोक छात्रों के लिए आरक्षित सीटों के माध्यम से उच्चे सिक्षा तक उनकी पहुँच बढ़ेगी और साथ ही एम्यो पाठिक्रम में सांस्कीतिक और धार्मिक विश्यों को समाविष्ट कर सकेगा जिससे चात्रों को एक ऐसा माहौल मिलेगा जो उनकी पहचान के अनुकूल हो शिक्षा में विवित्ता की अगर बात करें तो शिक्षन और परसासन में विवित्ता को बढ़ावा दिया जाएगा जिससे एक समवेशी सैक्षने की वातावरन बनेगा साथ ही आर्थिक रूप से कमजोर चात्रों के लिए औसर भी मिल सकता है इस दर्जे से विश्वविद्दाले आर्थिक और समाजिक रूप से पिछडे हुए चात्रों को सहायता परदान करने के लिए बेहतर नित्या बना सकता है वही अगर विशेशगों का माने तो उनका कहना है कि M.U. का अलप संख्यक दरजार न केवल अलप संख्यक समुदाय के चात्रों के लिए फायदे मन्द होगा बल्कि इससे अन्य संस्थाओं के लिए भी एक मिसाल कायम हो सकेगी इससे देश के सिक्षा, छेत्र में समावेशीता और विवित्ता बढ़ाने में मदद मिलेगी M.U. का ये कदम भारतिय शिक्षपर नाली में एक सकरात्मक बदलाव का प्रतिक है जो ना केवल अल्प संख्या को बल्कि सबी समुदायों के लिए लाबकारी सिध हो सकता है अभी के लिए इतना ही ऐसी और जानकारी के लिए फिट जुरूंगे आप सभी के साथ तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे लोकल न्यूज ओफ इंडिया गाउं की गूज दिल्ली तक और अभी के लिए दीजिया में इजाज़त धन्यवाद